Hi guys, I am D R X Yashpal Patel and welcome back to our YouTube channel Pharmacure. आज हम बात करने वाले हैं कि जब भी आप किसी डॉक्टर के पास इलाज कराने के लिए जाते हो, मीन्स जब भी आप किसी डॉक्टर से appointment लेते हो, तब आपको कौन-कौन से इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं जो आपको ध्यान रखने चाहिए, कौन-कौन से इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं जिसको आपको याद रखना चाहिए और उन सभी पॉइंट्स को फॉलो करना चाहिए। यदि आप इन सभी पॉइंट्स को अच्छी तरीके से समझ जाते हो, आप वीडियो को लास्ट तक देखते हो और अच्छे से समझते हो, तो मेरी गारंटी है कि आपको कोई भी डॉक्टर्स मूर्ख नहीं बना सकता है, आपको कोई भी डॉक्टर उल्लू नहीं बना सकता है। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो को पूरा देखें। मैं सभी पॉइंट्स को आपको बहुत अच्छी तरीके से समझाने की कोशिश करूंगा और सभी पॉइंट्स आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल हो सकते हैं। सो वीडियो को अंत तक जरूर देखें ताकि आप जब भी किसी डॉक्टर्स के पास ट्रीटमेंट कराने के लिए जाते हो तो आपको कोई भी डॉक्टर्स मूर्ख नहीं बना सके। यह पॉइंट्स आपको काफ़ी हेल्पफुल साबित हों। तो चलिए समय ना गवाते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, उन सभी पॉइंट्स को डिटेल में डिस्कस करते हैं। देखिए नॉर्मली क्या होता है, जब भी हम किसी डॉक्टर्स के पास appointment लेते हैं, जब भी हम डॉक्टर्स के पास इलाज कराने के लिए जाते हैं, तो नॉर्मली ये होता है कि हम उसकी एक निश्चित फीस जमा कर देते हैं। जो उसकी फीस निर्धारित होती है वह फीस जमा कर देते हैं। कोई डॉक्टर सौ रुपये भी लेता है, कोई डॉक्टर दो सौ रुपये भी लेता है, कोई डॉक्टर फोर हंड्रेड रुपीज़ भी लेता है, कोई हंड्रेड, कोई फाइव हंड्रेड रुपीज़ भी लेता है। डिफरेंट टाइप्स के डॉक्टर्स होते हैं, अलग अलग प्रकार की फीस वो लेते हैं। कोई कार्डियोलॉजिस्ट होगा, कोई गैस्ट्रोलॉजिस्ट होगा, कोई गायनोकोलॉजिस्ट होगा, तो वह अपने हिसाब से अलग-अलग फीस पे करते हैं। सभी अलग-अलग प्रकार के डिफरेंट टाइप्स के डॉक्टर्स की डिफरेंट टाइप्स की फीस निर्धारित होती है। तो जब भी आप डॉक्टर्स के पास फी, फीस पे करते हैं, appointment की फीस पे करते हैं, तब जब आप डॉक्टर्स के पास जाते हैं तब उसका डॉक्टर्स का जो क्लिनिक होता है उसको देखने के बाद काफ़ी आपको एक अचंभा सा फील होता है, अलग सा एक अट्रैक्शन होता है आपकी बॉडी में। एक अच्छा सा बढ़िया कांच लगा होता है, अच्छे से काफ़ी अच्छे तरीके से वह हॉस्पिटल या क्लिनिक बना होता है, जिसे देखकर आपको आपकी बॉडी में काफ़ी अट्रैक्शन होता है और आप अपने आप को अंदर से एक डरा हुआ सा फील करते हो। और आप इतने डर जाते हो कि जब भी आप किसी डॉक्टर के पास अंदर मीटिंग करने के लिए जाते हो तब आप अपनी समस्या को अच्छे तरीके से नहीं बता पाते हो और आप इतने घबरा जाते हो कि डॉक्टर पूछता कुछ और है और आप बताते कुछ और हो, ऐसा तक भी हो जाता है। और जो भी समस्याएं आप बाहर से सोच के जाते हो वह सभी समस्याएं आप डॉक्टर को नहीं बता पाते हो और डॉक्टर अपने हिसाब से आपका ट्रीटमेंट करता है और कुछ भी नहीं पूछता, वह सीधा हाथ देखता है, ब्लड प्रेशर चेक करता है और अन्य चीज़ें चेक करता है और अपने हिसाब से दवाइयाँ दे देता है और आप वैसे ही दवाइयाँ लेके आप सीधा घर आ जाते हो। क्योंकि आप जाने के बाद आप इतना घबरा जाते हो कि आप कुछ भी आपको सूझता नहीं है, आप कुछ भी अच्छे से उससे नहीं पूछ पाते हो, अच्छे तरीके से उससे नहीं बात कर पाते हो। तो सबसे पहले बात कर लें तो जब भी किसी आप डॉक्टर से आप मीटिंग करने के लिए जाते हो, appointment लेते हो, तो क्या होता है कि जब आप उसकी एक निर्धारित फीस पे करते हो, तो आपका एक अधिकार बनता है कि जब तक आप सेटिस्फाइड नहीं हो जाते हो तब तक आप उससे मीटिंग करें, तब तक आप उससे appointment ले सकते हैं, तब तक आप डॉक्टर से बातचीत कर सकते हैं जब तक कि आप सेटिस्फाइड नहीं हो जाते हो, क्योंकि आपने appointment फीस जमा की हुई है, आपने appointment फीस उसको पे की हुई है, मिलने के लिए ही आपने appointment फीस उसके लिए पे की हुई है, और फिर भी आप क्या करते हो, आप आधा अधूरा ज्ञान लेके आप वहाँ से निकल जाते हो और वो भी आपको आधा अधूरा दिमाग देके आपको निकाल देता है। तो आपको उस जगह पे चाहिए कि आपने उसकी एक अलग से फीस पे की हुई है, appointment फीस जमा की हुई है, तो आपको घबराना नहीं है, आपको अंदर से डरना नहीं है और आपकी जो भी समस्या है, जो भी तकलीफें हैं, आपको खुलकर बात करनी है, चाहे जितना भी समय लगे। यह आपका अधिकार है, यह आपका राइट है, क्योंकि आपने उसके लिए एक फीस पे की हुई है। तो आपको पूरी अच्छी तरीके से उससे सेटिस्फैक्शन लेना है, आपको अच्छी तरीके से खुल के बात करना है। सेकंड पॉइंट ये होता है कि जब भी डॉक्टर आपके लिए दवाइयाँ लिखता है तो वह इतनी महंगी दवाइयाँ होती हैं कि आप कई बार अफोर्ड भी नहीं कर पाते हो। मीन्स आपसे बिना पूछे ही वह इस प्रकार की महंगी दवाइयाँ लिख देता है, क्योंकि उसका उन दवाओं पर कमीशन बंधा हुआ होता है। मैं एक तो मेडिकल वाले से कमीशन बंधा हुआ होता है और दूसरा जिस कंपनी की, जिस ब्रांडेड कंपनियां की वह दवाइयाँ लिख रहा है होता है, उस दवाइयों, उस कंपनियों से उसका एक परसेंटेज कमीशन बंधा हुआ होता है। तो वह ब्रांडेड दवाई की दवाइयाँ लिखता है, अच्छी कंपनियां की दवाइयाँ लिखता है, ब्रांडेड कंपनियों की दवाइयाँ लिखता है। उसको आपसे कोई मतलब नहीं है, आपके पास पैसा हो अथवा ना हो तो आपसे उससे मतलब नहीं है, उसको तो उसके उसके कमीशन से मतलब है। जिस ब्रांड पर उसका कमीशन बंधा रहेगा वो है ब्रांड आपको वह लिखता है, चाहे आप उस दवाई को अफोर्ड कर पा रहे हो या नहीं कर पा रहे हो, इस इससे उसको कोई मतलब नहीं है। तो आप उससे बात कर सकते हो कि आपने जो दवाइयाँ लिखी हैं, क्या वाकई मुझे इस दवाइयों की ज़रूरत है या इतनी सारी दवाइयों की ज़रूरत है, क्या इतनी इससे कम दवाइयों में ठीक नहीं हो सकता क्या क्या मैं ब्रांडेड दवाइयों में ही ठीक हो सकता हूँ, क्या मैं जेनरिक दवाइयों में ठीक नहीं हो सकता, मैं क्या मैं सस्ती दवाइयों में ठीक नहीं हो सकता? तो आप उससे ये सब बातें भी कर सकते हो। यदि कोई ब्रांडेड दवाइयों की ज़रूरत ना हो, यदि महंगी दवाइयों की ज़रूरत ना हो, तो डॉक्टर्स आपको महंगी दवाइयाँ नहीं लिख सकता है। ब्रांडेड दवाइयों की ज़रूरत ना हो तो आपको ब्रांडेड दवाइयाँ भी नहीं लिख सकता है। यह आपका राइट है, आप उससे अच्छे से बात कर सकते हो कि जो दवाइयाँ आपने लिखी हैं यह दवाइयाँ काफ़ी महंगी हैं, आप इसका प्राइस बता दें मुझे कि कितने में अफोर्ड हो सकती हैं। यदि आप अफोर्ड नहीं कर पा रहे हो तो, तो आप डॉक्टर्स को बोल सकते हो कि मैं इन सभी दवाइयों को अफोर्ड नहीं कर सकता हूं, आप प्लीज़ कृपया करके आप थोड़ा सस्ती दवाइयों को लिखें, या जो दवाइयों का कोर्स है जैसे टेन टेन डेज, ट्वेंटी डेज या वन मंथ तक, तो उसका या तो आप कोर्स कम करवा सकते हैं या दवाइयाँ जो ब्रांडेड लिखी हुई हैं उसको जेनरिक में कन्वर्ट करा सकते हैं। मीन्स आप सस्ती दवाइयों में कन्वर्ट करा सकते हैं यदि आप अफोर्ड नहीं कर पा रहे हैं तो। तो आप यहाँ पर भी आप कुछ भी नहीं बोलते हो, उस वो है आपको किसी प्रकार की कैसी भी महंगी दवाइयाँ लिख देता है और आप लेते ले आते हो, और आप जब आपके पास पैसे से अफोर्ड नहीं कर पाते तो किसी से कर्जा लेते हो, लोन लेते हो, कहीं से भी आप पैसे कलेक्ट करके लाते हो और उन सभी दवाइयों को लेते हो।
तो आपको चाहिए कि आप उनसे पूरी तरह से संपर्क करें, आप उनसे कहें कि आप सस्ती दवाइयों को लिखो, मैं लिखो, मैं इन महंगी दवाइयों को अफोर्ड नहीं कर सकता हूँ। थर्ड पॉइंट होता है कि जब भी वह डॉक्टर्स आपको कोई इंजेक्शन लिखता है या कोई टेस्ट लिखता है आपके लिए, मीन्स कोई यूरिन टेस्ट हो गया, ब्लड टेस्ट हो गया और अदर कोई सिम्टोमेटिक टेस्ट हो गया, यदि कोई टेस्ट लिखता है जो कि काफ़ी महंगे टेस्ट हैं, तो आप उनसे बात कर सकते हो कि आप मुझे इन टेस्ट की ज़रूरत है, इन टेस्ट के बिना काम नहीं बन सकता क्या? यदि आप ऐसे टेस्ट लिख रहे हो, यदि मुझे इस सभी टेस्ट यदि मुझे इन सभी टेस्टों की ज़रूरत नहीं है तो आप टेस्ट नहीं लिखिए, क्योंकि मैं इन सभी टेस्ट को अफोर्ड नहीं कर सकता हूँ। कई बार कई टेस्ट ऐसे भी होते हैं जो काफ़ी महंगे होते हैं और उनको अफोर्ड करना काफ़ी मुश्किल होता है और आप कहीं ना कहीं से पैसे करके उन सभी टेस्ट को करवाते हो। लेकिन कई बार टेस्ट ज़रूरी भी नहीं होते हैं, लेकिन कुछ डॉक्टर्स क्या होते हैं, कई प्रकार के टेस्ट आपको करवाने के लिए लिख देते हैं, क्योंकि टेस्ट पर भी उनका कमीशन बना हुआ होता है। तो आप टेस्ट पर भी <laughs> जगह, ज़्यादातर जगह कमीशन ही आ रहा है सामने, तो आप कमीशन का थोड़ा सा ना सोचे तो बेहतर होगा, क्योंकि जगह जगह डॉक्टर्स का कमीशन होता है, अलग अलग प्रकार से कमीशन होता है। मैं एक सेपरेटली वीडियो बना दूंगा कि डॉक्टर्स का कहाँ कहाँ कमीशन होता है, मैं इस पर एक अलग से वीडियो बना दूंगा। तो हम टेस्ट की बात कर रहे थे, तो देखिए जब आपको कोई टेस्ट यदि ज़रूरत ना हो तो आप उनसे बात कर सकते हो कि यार यह टेस्ट मेरे लिए ज़रूरी है। यदि टेस्ट ज़रूरी ना हो तो आप टेस्ट ना लिखें, क्योंकि मैं इनको अफोर्ड नहीं कर सकता हूँ। अब यहाँ पर फोर्थ पॉइंट आता है कि इंजेक्शन और बॉटल्स। अब कुछ डॉक्टर्स ऐसे होते हैं कि आप चल, अच्छे खासे यदि चलते फिरते भी उनके पास चले जाएं तो वो तो या तो इंजेक्शन घुसड़ देंगे या बॉटल ड्रिप चढ़ा देंगे और आपको डला रहने देंगे दिन भर के लिए, और ये भी कह देंगे कि भाई अभी तीन दिन तक आपको यहीं रहना पड़ेगा, जबकि आपकी हालत तो काफ़ी ठीक है। तो ये सब चक्कर होता है उनका पैसा बनाने का। जितना ज़्यादा आपके लिए ट्रीट करेंगे तो उस उतना ज़्यादा उनका पैसा बनता है, जितना ज़्यादा इंजेक्शन लगाएंगे, जितना ज़्यादा बॉटल्स आपको ड्रिप चढ़ाएंगे, उतना ज़्यादा उनका पैसा बनेगा। यदि आपको लग रहा है, और यहाँ पर यदि आपको लग रहा है कि आपको इंजेक्शन की ज़रूरत नहीं है, आपको बॉटल्स की ज़रूरत नहीं है, ड्रिप की ज़रूरत नहीं है, तो आप उनसे बात कर सकते हो कि यदि मुझे इंजेक्शन की ज़रूरत ना हो, बॉटल्स ड्रिप की यदि आप ज़रूरत ना हो तो आप ना लगाएं, क्योंकि इस, इतना आप अफोर्ड नहीं कर सकते हो। या आप उनसे बोल भी सकते हो कि मेरी हालत इतनी गंभीर नहीं है कि मुझे बॉटल्स या इंजेक्शन की ज़रूरत पड़े, तो आप इंजेक्शन या बॉटल्स को रहने दें, सिर्फ आप टैबलेट मुझे दे दें, क्योंकि मैं अभी गंभीर हालत में नहीं हूँ। फिफ्थ एंड लास्ट पॉइंट की यदि बात करें तो आप डॉक्टर से पूछ सकते हो कि जो मेरी बीमारी है, जो मेरी डिसीज़ है, जो मेरी तकलीफ है, वह कितने दिन तक ठीक हो सकती है, कितने दिन तक रह सकती है, दवाइयों का कोर्स कितने दिन तक चलेगा, या मुझे और कब मुझे आपको दोबारा ट्रीटमेंट कराने के लिए आना पड़ेगा, कब दोबारा दिखाने के लिए आपको आना पड़ेगा। तो जो भी मैंने अभी तक जितने भी पॉइंट बताए हैं, यदि आप इन सभी पॉइंट्स को यदि फॉलो करते हो तो डॉक्टर आपको मूर्ख तो नहीं बना सकता है, लेकिन <laughs> आपसे नाराज जरूर हो सकता है और आप पर गुस्सा कर सकता है।
और डॉक्टर का आपसे झगड़ा भी हो सकता है। अलग अलग प्रकार के डॉक्टर्स होते हैं, कुछ डॉक्टर्स आप पर गुस्सा हो भी सकते हैं और कुछ डॉक्टर्स ये सब सुनकर खुश भी हो सकते हैं, क्योंकि कुछ लोगों को लगता है कि काफ़ी अच्छा बंदा है और काफ़ी समझदार बंदा है, और कुछ लोगों को लगता है कि ज़्यादा ही समझदार बंदा है, ज़्यादा ही इंटेलिजेंट बंदा है, तो वह आप पर गुस्सा भी हो सकते हैं और आप पर बरस भी सकते हैं। <laughs> तो ऐसे डॉक्टरों से थोड़ा बच के रहें। लेकिन ये सब पॉइंट्स आपको हर जगह उपयोग नहीं करने हैं। यदि आपको लग रहा है कि इन सभी पॉइंट्स की ज़रूरत नहीं है, डॉक्टर्स अच्छा है और आपकी बात को सुन रहा है, इन सभी पॉइंट्स की ज़रूरत नहीं है, तो हर जगह आप इन सभी पॉइंट्स को यूज़ ना करें। सिर्फ आप इन सभी पॉइंट्स को यूज़ वहीं उसी जगह करें जहां पर ज़रूरत हो। यहाँ पे यहाँ तक कि आप जो कॉमन पॉइंट्स हैं इन सभी सभी जगह यूज़ कर सकते हो, लेकिन आप उस रूडली टाइप का आप उनसे बिहेव ना करें। आपको एक रिस्पेक्टेड मैनर में आपको इन सभी पॉइंट्स को उपयोग करना है। यदि आप इन सभी पॉइंट्स का उपयोग रिस्पेक्टेड मैनर में करते हो, इसके बाद भी यदि डॉक्टर्स आपसे बहस करता है, आप पर गुस्सा होता है, तो आपके लिए वह डॉक्टर सही नहीं है। आप डॉक्टर का तुरंत ही चेंज कर सकते हैं, आप दूसरे डॉक्टर से appointment ले सकते हैं। फीस जमा हो गई, हो जाने दो, उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है, फीस ले जाने दो उसे, लेकिन आप यह डॉक्टर आपके लिए खतरनाक हो सकता है। यदि यह ऐसा डॉक्टर है जो आपको इन पॉइंट्स को अच्छे से समझ रहा है और आपको सही मार्गदर्शन दे रहा है, आप पर गुस्सा नहीं हो रहा है, तो समझ लीजिए कि वह डॉक्टर आपके लिए सही है। कुछ ही डॉक्टर्स ऐसे होते हैं जो कि आप पर गुस्सा होते हैं, आप पर बरसने लगते हैं, वो समझते हैं कि यह ज़्यादा समझदार हो गया, ज़्यादा इंटेलिजेंट हो गया है, मुझसे भी इंटेलिजेंट हो गया। कुछ लोगों में घमंड रहता है, तो ऐसे डॉक्टर से दूर रहें थोड़ा। और जो सही रिस्पेक्टेड टाइप के जो डॉक्टर्स होते हैं वो आपको भी सम्मान देते हैं। इस प्रकार से यदि आप रिस्पेक्टेड मैनर में बात करते हैं तो वो आपको भी सम्मान देते हैं और खुद भी सम्मान पाते हैं। जो भी मैंने इस वीडियो में जो भी पॉइंट्स बताए हैं, आपको जब भी किसी डॉक्टर्स के पास ट्रीटमेंट कराने के लिए जाते हैं तो इन सभी पॉइंट्स को आप ध्यान में रखें और इन सभी पॉइंट्स को उपयोग करें। आई होप कि आपको यह वीडियो काफ़ी नॉलेजेबल रहा होगा और यह वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल भी रहा होगा। यदि यह वीडियो आपके लिए अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। यदि चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और दूसरे अन्य लोगों से इस वीडियो को शेयर जरूर करें ताकि ऐसी नॉलेजेबल वीडियो सभी तक पहुंच सके और सभी लोग अवेयर हो सकें। तो चलिए मिलते हैं ऐसे ही किसी नए इंटरेस्टिंग वीडियो से, तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच।